नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और महामुकाबले के बारे में जो कि खेला जाने वाला है ICC women's T twenty world cup का फाइनल मुकाबला। फ्रेंड्स, मुकाबला किसके बीच में खेला जाएगा? मुकाबला होगा Australia women's versus South Africa women's team के बीच में। उससे पहले फ्रेंड्स आप सभी को बता दूं, आप सभी के लिए मैंने लाया है एक सरप्राइज गिव अवे, वो वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि गिव अवे की सबसे पहले इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर मिलती है। टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मैंने वहां पर फ्री एंट्री भी दे दी है, वो भी आप जहां वहां जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो जो ग्राउंड है न्यूलैंड्स केपटाउन का, यहाँ के पिच रिपोर्ट के बारे में हम जान लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो अभी तक ओवरऑल मुकाबले खेले गए हैं वो हालांकि ज़्यादा मुकाबले तो नहीं हुए, लेकिन अभी तक जो मुकाबले इंटरनेशनल के खेले गए हैं वो पंद्रह मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। उसमें आप देखोगे पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने आठ मुकाबले जीते हैं, बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सात मुकाबले जीते। तो फ्रेंड्स टॉस का यहाँ पर कोई ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है। फर्स्ट इनिंग के अगर मैं एवरेज स्कोर की बात करूँ तो वो हमें नजर आता है एक सौ उनतीस का, और फ्रेंड्स वुमेन्स मैच में फर्स्ट इनिंग का एवरेज एवरेज स्कोर एक सौ उनतीस, एक सौ तीस, ये मैं मान के चलता हूँ बल्लेबाजी अनुकूल विकेट। क्यों मान के चलता हूँ वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। दो सौ तेरह हाईएस्ट यहां पर बना है, नब्बे यहां पर लोवेस्ट बना है। स्कोरिंग पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हो डेढ़ सौ से कम रन यहां पर जो हमें देखने को मिले हैं वो आठ बार देखने को मिले हैं। फिर आप देखोगे एक सौ उनसे, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में चार बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ उन्नबे के बीच में दो बार हमें स्कोर देखने को मिला है और एक सौ नब्बे से ऊपर सिर्फ एक बार स्कोर देखने को मिला है। लेकिन फ्रेंड जो डेढ़ सौ से कम के जो स्कोर बने हैं वो एक सौ तीस, एक सौ चालीस के करीब के स्कोर हमें देखने को मिले। अब फ्रेंड्स रिसेंट जो मुकाबले खेले गए वो सबसे ज़्यादा जरूरी है पिच रिपोर्ट को आंकने के लिए, तो एक नज़र हम उन पर डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स आप देखोगे लास्ट के जो कुछ मैचेस इस ग्राउंड पर खेले गए हैं उसमें कितना स्कोर बना है। फ्रेंड्स जो लास्ट सेमीफाइनल मुकाबला हुआ था वो जिस जिन्होंने भी ये मुकाबला देखा था वो अपने आप को लक्की मान सकते हैं, क्योंकि जो मुकाबला हुआ था वो बहुत कमाल का हुआ था। जो लास्ट के दो मुकाबलों की बात करूँ तो साउथ अफ्रीका की टीम ने उसमें एक सौ चौंसठ बनाए थे, इंग्लैंड की टीम उस मैच में हार गई थी जो लास्ट सेमीफाइनल था एक सौ अट्ठावन रन। फिर आप देखोगे ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ बहत्तर, इंडिया ने एक सौ सड़सठ, दोनों के दोनों कमाल के सेमीफाइनल मुकाबले हुए थे। लेकिन फ्रेंड्स दोनों में आप स्कोर देखोगे, हम पिच रिपोर्ट की बात कर रहे हैं, एक सौ चौंसठ, एक सौ बहत्तर पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट नजर आ रहा है। फिर एक सौ तेरह और एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह बिना किसी विकेट को खोए बन गए थे। फिर दो सौ तेरह जो कि रिकॉर्ड तोड़ा था इस ग्राउंड का, और यहां पर निन्यानवे रन। तो आप देखोगे रिसेंट जो मुकाबले खेले गए हैं पूरी तरह से हमें बल्लेबाजी अनुकूल ये विकेट नजर आता है। अब फ्रेंड्स यहां से हम रिसेंट फॉर्म की बात कर लेते हैं, तो रिसेंट फॉर्म भी आप देख लीजिए।
तो दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम ने अपने पिछले पांच मुकाबलों में आप देखोगे तीन मुकाबले जीते हैं। वहीं पर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पिछले पांच मुकाबलों में पांचों के पांचों मुकाबले जीते हैं अलग अलग टीम के सामने। लेकिन जब दोनों टीमें आमने सामने खेलती है तब क्या होता है? तो friends head to head record की यहां पर मैं बात कर रहा हूं, तो आप देखोगे लास्ट के जो पांच मुकाबले दोनों टीमों के साथ खेले गए उसमें एक मुकाबला शायद बारिश की वजह से रद्द वगैरह कुछ हो गया था। हम चार ही हेड टू हेड मुकाबले की बात करेंगे, चारों के चारों मुकाबले जो जीते हैं वो जीते हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम ने। तो जाहिर सी बात है ऑस्ट्रेलिया की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें नजर आती है, चाहे रिसेंट फॉर्म देखी जाए चाहे हेड टू हेड देखा जाए। बात कर लेते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहां से अगर मैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करूं ऑस्ट्रेलिया की टीम से, तो भैया बेथ मोनी है, अलाइसा हेली है। अब फ्रेंड दोनों को मैंने विकेट कीपर इसलिए लिखा है कि दोनों विकेट कीपर बल्लेबाज है इस रीजन से। फिर यहां पर Meg Lanning, Gardner, Perry, Tahlia McGrath, Grace Harris, Jess Jonassen, Georgia Wareham, Darcie Brown और मेगन स्कट। तो कुछ इस प्रकार से देखने को मिल सकती है आपको ऑस्ट्रेलिया की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। रिसेंट फॉर्म आप देखना चाहें तो भैया बेथ मोनी की बहुत अच्छी नजर आ रही है, पिछले चार मुकाबलों में दो फिफ्टी जड़ कर आ रही है। फिर अलेसा हेली की आप देखोगे रिसेंट फॉर्म तो इन्होंने भी पिछले पाँच चार मुकाबले में दो फिफ्टी जड़ी है। फिर आप मेग लेनिंग की रिसेंट फॉर्म देखिए तो भैया इन्होंने भी बहुत अच्छा काम किया है। तो बल्लेबाजी तो हमें भरपूर लेकर चलनी ही पड़ेगी ऑस्ट्रेलिया की टीम से। बाकी आप गार्डनर का भी फॉर्म देख लीजिए, पेरी। अब फ्रेंड्स सबसे बड़ा रिस्क पेरी को लेने का है इस मैच में, ले या ना ले, ये मैं आगे आपको बताने वाला हूं। लास्ट मैच की अगर मैं गेंदबाजी की बात करूं ऑस्ट्रेलिया की टीम से, मैं क्यों बोल रहा हूं पेरी को लेना या नहीं लेना वो मैं यहां पर बताने वाला हूं। तो आप देखोगे लास्ट मैच में गार्डनर ने चार ओवर गेंदबाजी की थी, सैंतीस रन दिए थे और दो विकेट अपने नाम किए थे। मेगन स्कट ने चार ओवर में चौंतीस रन दिए थे और एक विकेट अपने नाम किया था। डार्सिया ब्राउन ने चार ओवर में अठारह रन दिए थे, दो विकेट अपने नाम किए थे। फिर पेरी ने सिर्फ एक ही ओवर गेंदबाजी की थी और बल्लेबाजी में बहुत ज़्यादा नीचे आई थी। तो देख लेना आपको एक प्रॉपर गेंदबाज लेनी है या पेरी को लेना है। तो वो क्यों लेना है पेरी को वो भी मैं अपने आगे बताने वाला हूँ। तो एक ओवर में चौदह रन दिए, कोई विकेट नहीं। जे जोनासन तीन ओवर बाईस रन, दो विकेट अपने नाम किए थे। वहीं पर जॉर्जिया वरेम तीन ओवर में उनतीस रन, कोई विकेट नहीं मिला था। ताहिला मैकगर्थ एक ओवर तेरह रन, इनको भी कोई विकेट नहीं मिला था। स्टार्टिंग और लास्ट ओवर गेंदबाजों की अगर मैं बात करूं तो मेगन स्कट और डार्सिया ब्राउन आपको स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करती हुई नजर आ सकती है। मेगन स्कट, गार्डनर और डार्सिया ब्राउन आपको लास्ट के ओवरों में गेंदबाजी करती हुई ये नजर आ सकती है।
दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम से अगर मैं बात करूं तो साउथ अफ्रीका की टीम भी आप देख लीजिए, जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है कुछ इस प्रकार में देखने को मिलेगी। लॉरा वॉलवर्ट, तजमीन ब्रिट्स, दोनों की रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, बहुत कमाल की नजर आती है। फिर Marizanne Kapp, Sune Luus, C Troen, A Bosch, Andy Clark, S Jaftha, N Mlaba, Shabnim Ismail और खाका। तो कुछ इस प्रकार देखने को मिल सकती है साउथ अफ्रीका की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। कोई भी चेंजेस होगा टेलीग्राम पर बताऊंगा, टेलीग्राम के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर लीजिएगा। लास्ट मैच में जो गेंदबाजी हमें देखने को मिली थी कुछ इस प्रकार से देखने को मिली थी। मलाबा ने तीन ओवर में तीस रन दिए थे, कोई विकेट नहीं मिला था। शबनम इस्माइल ने चार ओवर में सत्ताईस रन देकर तीन विकेट लिए थे। मेरीजन के चार ओवर में अड़तीस रन, कोई विकेट नहीं मिला था। खाका ने चार ओवर में उनतीस रन दिए, चार विकेट अपने नाम किए थे और दोनों मैच विनिंग जो गेंदबाजी कह सकते हैं, बहुत ही कमाल की गेंदबाजी दोनों ने की थी, खाका ने और शबनम इस्माइल ने। फिर एंडी क्लर्क ने भी बहुत अच्छी गेंदबाजी कह सकता हूँ, बल्लेबाजी विकेट पर चार ओवर में सिर्फ सत्रह रन इन्होंने दिए थे और एक विकेट अपने नाम किया था। ट्रोइन ने एक में एक ओवर में दस रन दिए थे, हालांकि इनको विकेट नहीं मिला था। स्टार्टिंग ओवर लास्ट ओवर गेंदबाजों की अगर मैं बात करूं तो भैया आप देख सकते हो मलाबा और शबनम इस्माइल आपको स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करती हुई नजर आ सकती है। खाका, शबनम इस्माइल और मेरिजन केप आपको लास्ट के ओवरों में गेंदबाजी करती हुई नजर आ सकती है। अब फ्रेंड्स टॉप फैंटेसी प्लेयर के बारे में मैं बात कर लेता हूं और सरप्राइज गिव अवे के बारे में भी बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा। अब दोस्तों टॉप फैंटेसी प्लेयर मैंने इसलिए लिखे हैं, जो प्लेयर इंपॉर्टेंट मुझे लिखे वो प्लेयर मैंने यहाँ पर लिखे। अगर आप फैंटेसी की टीम बना रहे हो तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया की टीम से आप देखोगे Beth Mooney, Alyssa Healy, Gardner, Ellyse Perry और यहाँ पर मेगन स्कॉट। हालांकि पेरी को मैंने यहाँ पर लिखा है, जो बड़ी प्लेयर के हिसाब से मैंने यहाँ पर लिखा है, लेकिन देखना ये कि लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर गेंदबाजी की थी और प्रॉपर गेंदबाज इनके पास अवेलेबल है, तो ये कितने ओवर गेंदबाजी करेगी, एक ओवर या दो ओवर, और बल्लेबाजी क्रम इनका नंबर चार नंबर पाँच का रह सकता है। फिर आप देखोगे यहाँ से साउथ अफ्रीका की टीम से बात करें तो जो पांच प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, लॉरा वॉलवर्ट, तजबिन ब्रेट्स ने रिसेंटली बहुत अच्छी बल्लेबाजी की है, फिर मेरिजन केप, शबनम इस्माइल और अयुम्बका खाका। तो ये जो पांच प्लेयर हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं साउथ अफ्रीका की टीम से। तो पांच और पांच दस प्लेयर तो मैंने बता दिए, एक दो प्लेयर चेंज करके आप एक बेहतरीन टीम भी बना सकते हो। अब दोस्तों अगर मैं मेरी टीम की बात करूं तो भैया सबसे पहले हम बात करेंगे विकेट कीपर सेक्शन में। तो विकेट कीपर सेक्शन में दोनों अच्छे ऑप्शन है, दोनों ओपनर ऑस्ट्रेलिया टीम की, बेथ मोनी और मैंने यहाँ से हेली और बेथ मोनी दोनों को लिया है। आप चाहें तो एस जाफ्ता को ले सकते हो, हालांकि लेने का मतलब नहीं है जबकि बड़े प्लेयर अवेलेबल है तो कोई रीज़न बनता नहीं है। फिर तीन मैंने यहाँ से बल्लेबाज लिए हैं, मेग लेनिंग को मैंने लिया है, लॉरा वालवर्ट को मैंने लिया है और तजमीन ब्रिट्स को मैंने लिया है। अब फ्रेंड्स आप चेंज करना चाहे तो एक बल्लेबाज कम करके आप गेंदबाज बढ़ा सकते हो, लेकिन हाँ अच्छे ऑप्शन है, इन्फॉर्म बल्लेबाज है तो तीनों को मैंने अपनी टीम में लिया है। फिर सुनी लुइस का ऑप्शन है, ताहिला मैकगर्थ का ऑप्शन है, ग्रेस हैरिस का ऑप्शन है, रिस्की वाली टीम में ट्राई कीजिएगा।
दो ऑलराउंडर मैंने लिए हैं, गार्डनर को मैंने लिया है, मेरीजन केप को मैंने लिया है। और फ्रेंड्स अलाइसा पेरी का अच्छा ऑप्शन है, आप सोच कर चल रहे हो अगर ऑस्ट्रेलिया टीम की पहले बल्लेबाजी आती है और पेरी नंबर चार पर खेलती है तो बहुत अच्छी और इंपॉर्टेंट पिक बन जाएगी आपके लिए पेरी। बाकी गेंदबाजी एज ए गेंदबाज तो मैं इनको नहीं लूंगा अपनी टीम में, क्योंकि हो सकता है ये एक और गेंदबाजी करे, हो सकता है ये दो और गेंदबाजी करे, तो बैकअप टीम में हम ट्राई करेंगे। फिलहाल मैंने गार्डनर और मेरीजन केप को लिया है। आप चाहें तो सी ट्रोइन या फिर एंडी क्लर्क में से भी रिस्की वाली टीम में ले सकते हो प्लेयर को। चार मैंने गेंदबाज लिए हैं जो कि मेन गेंदबाज है, मेगन स्कॉट, शबनम इस्माइल और डार्सिया ब्राउन। ये तीन गेंदबाज तो मेरे को अपनी टीम में लेकर चलनी ही है, लेकिन यहाँ से मैंने लिया है जॉर्जिया वरेम को। जॉर्जिया वरेम जो कि बहुत अच्छा काम करे रिसेंटली, हालांकि लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला वो अलग बात थी, लेकिन पहले साउथ अफ्रीका टीम की गेंदबाजी होगी तो यहाँ पर मैं जॉर्जिया वरेम को न लेकर खाका को लूंगा, और पहले अगर ऑस्ट्रेलिया टीम की बल्लेबाजी होगी तो यहाँ से आप चाहे तो पेरी को लेकर चल सकते हैं। देखो ऑप्शन तीन बता रहा हूं, या तो आप पेरी को लीजिए, या आप खाका को लीजिए, या आप लीजिए जॉर्जिया वरेम को। हाँ पेरी थोड़ी सी रिस्की लग रही है लेकिन बड़ी प्लेयर है, तो आप चाहें तो अपनी टीम में लेकर चल सकते हो। फिलहाल मैंने जॉर्जिया वरेम को लिया है। नेक्स्ट प्लेयर की बात कर लेते हैं। यहाँ से फ्रेंड्स कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो मेरी जो कैप्टन रहेगी इस मैच में वो होगी गार्डनर, वाइस कैप्टन मैंने बनाया है मेरीजन केप को। फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप थोड़ा बहुत रिस्क ले सके तो आप हेली और बेथ मोनी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन अपनी टीम में बना सकते हैं। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। तो दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। हालांकि माई मास्टर इलेवन ऐप की टीम भी मैं देने वाला हूँ, एक सरप्राइज गिव अवे के बारे में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। फिलहाल मैंने यहाँ से अलाइसा हेली को लिया है, मैग लेनिंग मेरी टीम में आ गई, फिर गार्डनर और यहाँ से मेगन स्कट, चारों बेहतरीन प्लेयर ऑस्ट्रेलिया टीम की। फिर यहाँ से Shabnim Ismail, Laura Wolvaardt, Darcie Brown, Marizanne Kapp, Beth Mooney, Tazmin Brits और यहाँ से जॉर्जिया वरेम। हालांकि ये प्लेयर हम टॉस के अकॉर्डिंग लेंगे, साउथ अफ्रीका की पहले गेंदबाजी होगी तो मैं यहाँ से खाका को लेकर चल सकता हूँ इनकी जगह, या फिर आप चाहें तो अलाइसा पेरी को अपनी टीम में इनकी जगह लेकर चल सकते हो। तो ये तो हुई टीम की बात। अब फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, ये जो मेरी टीम है ये है माई मास्टर इलेवन ऐप की टीम। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर दूं कि यहाँ पर मैं आपके लिए लाने वाला हूँ बहुत बड़े सरप्राइज गिव अवे। ऑलरेडी मैंने एक गिव अवे है जो टेलीग्राम पर पोस्ट कर दिया है, और अगर आपने माई मास्टर इलेवन ऐप अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो जाकर एक बार इस ऐप को जरूर से ट्राई कीजिए। यहाँ पर आपको फ्री एंट्री खेलने को मिल जाती है, बड़े जो मैचेस होते हैं यहाँ पर बहुत बड़ी ग्रैंड लीग चलती है, रोजाना आपको देखने को फ्री एंट्री वगैरह देखने को मिल जाती है। तो बहुत अच्छा ऐप है माई मास्टर इलेवन, तो एक बार इस ऐप को डाउनलोड करके ट्राई जरूर कीजिएगा। अगर मैं टीम की बात करूं फ्रेंड डाउनलोड करने के लिए लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अब फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ से मैंने बेथ मोनी को लिया है, मैग लेनिंग, गार्डनर और यहाँ से मेगन स्कॉट। और यहाँ पर थोड़ा सा ऑस्ट्रेलिया का नाम आ गया यहाँ पर, ये है जॉर्जिया वरेम, इनकी जगह हम चेंज करके टॉस के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे इनको। फिर यहाँ से आप देखोगे लॉरा वॉलवर्ट को मैंने लिया है, मेरीजन केप मेरी टीम में आ गई, डार्शा ब्राउन, शबनम इस्माइल और तजमीन ब्रिट्स और यहाँ से अलाइसा हेली। तो ये मेरी जो टीम है माई स्टेप माई मास्टर इलेवन की भी मेरी सेम ही टीम होने वाली है। इस टीम में भी अगर मैं कोई चेंजेस करूंगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर लीजिएगा और इस ऐप को एक बार डाउनलोड करके ट्राई जरूर कीजिएगा। लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी और फ्री एंट्री दे दी है टेलीग्राम पर, तो वो भी ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you very much.